Hello friends, welcome to study tricks. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Chemistry का एक वेरी importent topic उत्प्रेरक और उसके प्रकार, यानी कि catalyst and its type. Friends, हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा importent topic है, इससे हर बार आपको एक क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स, उत्प्रेरक और उसके प्रकार की हम अच्छे से थ्योरी समझेंगे और हम ट्रिक से देखेंगे कौन सा उत्प्रेरक किस रिएक्शन में यूज़ होता है, जिससे हमारे एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। फ्रेंड्स, उसके बाद हम 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे, जिससे आपको इस टॉपिक में कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा। फ्रेंड्स, वीडियो को आप शुरू से लेकर एंड तक देखेंगे तो मैं वादा करता हूं, अगर आपको इससे क्वेश्चन देखने को मिलता है अपने एग्जाम में तो गलत करके नहीं आएंगे, आप क्वेश्चन सही करके आएंगे। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उत्प्रेरक और उत्प्रेरण क्या है, यानी कि what is the catalyst and catalysis. तो इसकी हम डेफिनेशन देखते हैं। वे पदार्थ जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लिए बिना अभिक्रिया के वेग को परिवर्तित कर देते हैं उत्प्रेरक कहलाते हैं और इस घटना को उत्प्रेरण कहते हैं। फ्रेंड्स, किसी रासायनिक अभिक्रिया में वो पदार्थ जो भाग नहीं लेते हैं वो भाग लिए बिना ही अभिक्रिया के वेग को परिवर्तित कर देते हैं। दोस्तों, कुछ लोग ये समझते हैं उत्प्रेरक अभिक्रिया के वेग को बढ़ा देते हैं, तो ऐसा कहना गलत होगा। ये उत्प्रेरक अभिक्रिया के वेग को बढ़ा भी सकते हैं और घटा भी सकते हैं, तो इसका आप ध्यान रखें, ये अभिक्रिया के वेग को परिवर्तित करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, उत्प्रेरक का भार एवं रासायनिक रचना अपरिवर्तित रहती है। दोस्तों, उत्प्रेरक रासायनिक अभिक्रिया के वेग को परिवर्तित तो कर देता है, लेकिन अपने उसके भार एवं रासायनिक संरचना में कोई भी परिवर्तन नहीं आता है, तो इस पॉइंट को आप ध्यान रखें। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। हमारा अगला पॉइंट है, सबसे पहले बर्जिलियस ने उत्प्रेरक के पद के बारे में सुझाव दिया था। तो फ्रेंड्स, बर्जिलियस ने उत्प्रेरक की खोज की थी, इसे लेकर हमारे एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो आप इनका नाम ध्यान रखें, बर्जिलियस। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं इसका एग्जाम्पल। जब हैबर विधि से अमोनिया गैस का निर्माण होता है तो इसमें दोस्तों कौन सा उत्प्रेरक यूज हुआ है? फेरस, यानी कि लोहे का चूर्ण यूज होता है। ये उत्प्रेरक की तरह कार्य करता है जो अभिक्रिया की दर को परिवर्तित करता है, तो इसे आप ध्यान रखें। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं उत्प्रेरण के प्रकार, यानी कि टाइप्स ऑफ कैटालिसिस।
उत्प्रेरण मुख्यतः निम्न प्रकार के होते हैं, तो देख लेते हैं। सबसे पहला आता है हमारा समांगी उत्प्रेरण, जिसे हम होमोजीनियस कैटालिसिस कहते हैं। अगला है हमारा विषमांगी उत्प्रेरण, जिसे हम हेट्रोजीनियस कैटालिसिस कहते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा धनात्मक उत्प्रेरण, जिसे हम पॉजिटिव कैटालिसिस कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा ऋणात्मक उत्प्रेरण, जिसे हम निगेटिव कैटालिसिस कहते हैं। अगला है हमारा स्वोत्प्रेरण यानी कि ऑटो कैटालिसिस। नेक्स्ट आता है हमारा प्रेरित उत्प्रेरण यानी कि इंड्यूस कैटालिसिस। Friends, ये छह तरह के हमें उत्प्रेरण इसमें पढ़ना है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं समांगी उत्प्रेरण यानी कि होमोजीनियस कैटालिसिस की। तो क्या होता है ये समांगी उत्प्रेरण यानी कि होमोजीनियस कैटालिसिस? जब उत्प्रेरक तथा अभिकारक दोनों पदार्थों की भौतिक अवस्थाएं समान होती हैं, इस प्रकार की घटना को समांगी उत्प्रेरण कहते हैं। कहने का मतलब दोस्तों ये होता है, इसके उदाहरण से हम इसे समझते हैं। एस्टर का जल अपघटन जब हम करते हैं तो क्या होता है दोस्तों, एस्टर भी हमारा क्या है, एक गैसीय रूप है, और HCl जो उत्प्रेरण का काम कर रहा है ये भी एक गैसीय अवस्था में है। तो दोस्तों इन दोनों की अवस्थाएं अगर समान होंगी तो हम इन्हें क्या कहेंगे, समांगी उत्प्रेरण। तो आप इसे समझ सकते हैं, समांगी उत्प्रेरण में अभिकारक और उत्प्रेरक की अवस्था समान रहेगी। नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट आता है हमारा विषमांगी उत्प्रेरण यानी कि हेट्रोजीनियस कैटालिसिस। अब इसमें क्या होता है, जब उत्प्रेरक और अभिकारक दोनों पदार्थ की भौतिक अवस्थाएं भिन्न भिन्न होती हैं तब इस प्रकार की घटना को विषमांगी उत्प्रेरण कहते हैं। तो इसे भी हम एग्जाम्पल समझते हैं। तो दोस्तों ये हैबर विधि से अमोनिया गैस का निर्माण हो रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ नाइट्रोजन और हाइड्रोजन क्या है, गैसीय अवस्था में, लेकिन जो फेरस उत्प्रेरक का काम कर रहा है ये कैसी अवस्था में, ये ठोस अवस्था में है, यानी कि ये लोहे का चूर्ण है तो ये ठोस अवस्था में है, और जो उसके अभिकारक हैं नाइट्रोजन और हाइड्रोजन ये गैसीय अवस्था में। तो ये दोनों अलग अवस्था में हैं। तो ये हमारा किस प्रकार का उत्प्रेरण कहलाएगा, विषमांगी उत्प्रेरण यानी कि हेट्रोजीनियस कैटालिसिस। तो इसे आप समझ सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं धनात्मक उत्प्रेरण यानी कि पॉजिटिव कैटालिसिस। अब इसमें क्या होता है, वे पदार्थ जो अपनी उपस्थिति मात्र से ही अभिक्रिया के वेग को बढ़ा देते हैं क्या कहलाते हैं, धनात्मक उत्प्रेरक कहलाते हैं। और इस घटना को हम क्या कहेंगे, धनात्मक उत्प्रेरण। तो इसका भी हम एग्जाम्पल देखते हैं। उदाहरण के लिए दोस्तों, जब हाइड्रोजन पेरोक्साइड का अपघटन होता है तो प्लेटिनम एक उत्प्रेरक की तरह काम करता है जो कि अभिक्रिया के वेग को बढ़ा देता है। तो इसके एग्जाम्पल से आप समझ सकते हैं इस प्रकार का उत्प्रेरक क्या कहलाएगा, धनात्मक उत्प्रेरण। और इस प्रकार की घटना क्या कहलाएगी, धनात्मक उत्प्रेरण। तो इसका आप ध्यान रखें। नेक्स्ट हम देखते हैं ऋणात्मक उत्प्रेरण यानी कि निगेटिव कैटालिसिस। अब इसमें क्या होता है, वे पदार्थ जो अपनी उपस्थिति मात्र से ही अभिक्रिया के वेग को कम कर देते हैं तो क्या कहलाते हैं, ऋणात्मक उत्प्रेरक। और इस घटना को क्या कहेंगे, ऋणात्मक उत्प्रेरण। इसका भी दोस्तों हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो फ्रेंड, ये नाइट्रोजन सल्फाइड का ऑक्सीजन के संग जब रिएक्शन होती है तो एथिल अल्कोहल का उत्प्रेरक यूज होता है जो कि रासायनिक अभिक्रिया के वेग को कम कर देता है। तो इससे आप समझ सकते हैं कि ऋणात्मक उत्प्रेरक क्या करता है, अभिक्रिया के वेग को कम कर देता है। नेक्स्ट हम देखते हैं स्वोत्प्रेरण यानी कि ऑटोकैटालिसिस। अब इसमें क्या होता है, वे पदार्थ जो किसी रासायनिक अभिक्रिया में उत्पाद के रूप में प्राप्त होने पर स्वयं उत्प्रेरक का कार्य करते हैं तो क्या कहलाते हैं, स्वोत्प्रेरक कहलाते हैं। और इस घटना को स्वोत्प्रेरण कहते हैं। तो इसका भी हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। दोस्तों, जब AsH3 का अपघटन होता है तो 2As एक उत्प्रेरक की तरह काम करता है। तो इससे आप समझ सकते हैं यहाँ पर स्वोत्प्रेरण की क्रिया हुई है। नेक्स्ट हम देखते हैं प्रेरित उत्प्रेरण यानी कि इंड्यूस्ड कैटालिसिस। अब इसमें क्या होता है, वे रासायनिक अभिक्रियाएं जिनमें एक अभिक्रिया दूसरी रासायनिक अभिक्रिया के लिए उत्प्रेरक का कार्य करती है, इस प्रकार की अभिक्रिया प्रेरित उत्प्रेरक और इस घटना को प्रेरित उत्प्रेरण कहते हैं। इसका भी हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। फ्रेंड्स, जब हम Na2SO3 की रिएक्शन ऑक्सीजन से कराते हैं तब हमारा क्या बनता है, Na2SO4 बनता है। ये दूसरी अभिक्रिया के लिए उत्प्रेरक को प्रेरित करने का काम करता है। तो इसे आप ध्यान रखें। नेक्स्ट हम देखते हैं उत्प्रेरक वर्धक। दोस्तों, इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं यानी कैटालिटिक प्रोमोटर्स। तो इसके बारे में समझते हैं। वे पदार्थ जो उत्प्रेरक की कार्य क्षमता को बढ़ा देते हैं परंतु स्वयं उत्प्रेरक की तरह कार्य नहीं करते हैं, उत्प्रेरक वर्धक या उत्तेजक कहलाते हैं। इसके हम एग्जाम्पल समझ लेते हैं। फ्रेंड्स, जब हम हेबर विधि से अमोनिया गैस का निर्माण करते हैं तो फेरस जो कि लोहे की छीलन है ये उत्प्रेरक की तरह काम करता है, लेकिन मॉलिब्डेनम किसकी तरह काम करता है, एक उत्प्रेरक वर्धक की तरह। ये क्या, इसका क्या काम होता है, ये उत्प्रेरक की क्षमता को बढ़ा देता है। तो इसे हम क्या कहेंगे, उत्प्रेरक वर्धक या उत्तेजक। तो इसका आप ध्यान रखें।
नेक्स्ट हम देखते हैं उत्प्रेरक विष या निरोधक, जिसे हम कैटालिटिक पॉइजन या इनहिबिटर भी कहते हैं। इसके बारे में समझ लेते हैं। तो क्या होते हैं ये? वे पदार्थ जो उत्प्रेरक की कार्य क्षमता को कम कर देते हैं या नष्ट कर देते हैं, परंतु स्वयं उत्प्रेरक का कार्य नहीं करते हैं, उन्हें उत्प्रेरक विष या उत्प्रेरक निरोधक कहते हैं। इसके भी हम एग्जाम्पल समझ लेते हैं। दोस्तों, अगर हम हैबर विधि में दोबारा अमोनिया गैस का निर्माण करेंगे और हम फेरस को उत्प्रेरक की तरह काम करेंगे और हमें उत्प्रेरक की क्षमता को कम करना है, तो हम किसका यूज करेंगे? हाइड्रोजन सल्फाइड का। हाइड्रोजन सल्फाइड का यूज़ करेंगे। ये क्या करेगा? ये उत्प्रेरक की क्षमता को कम कर देगा। तो ये क्या कहलाएगा? उत्प्रेरक विष या निरोधक, जिसे हम कैटालिटिक पॉइजन या इनहिबिटर कहते हैं। तो इसका आप ध्यान रखें। नेक्स्ट हम देखते हैं उत्प्रेरक अभिक्रियाओं के समान लक्षण, यानी कि कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कैटालिसिस। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पहले पॉइंट की, क्या है? उत्प्रेरक की अल्प मात्रा ही रासायनिक अभिक्रिया की गति को परिवर्तित करने में पर्याप्त होती है। Friends, उत्प्रेरक की वैल्यू बहुत कम होती है अभिकारक के मुकाबले और इसके थोड़े मात्र से ही अभिक्रिया की दर में परिवर्तन हो जाता है। तो इस पॉइंट का आप ध्यान रखें। नेक्स्ट पॉइंट हमारा, उत्प्रेरक पदार्थ किसी अभिक्रिया की गति को परिवर्तित कर सकता है परंतु अभिक्रिया को प्रारंभ नहीं कर सकता है। तो इस पॉइंट को आप समझ सकते हैं। उत्प्रेरक का काम अभिक्रिया की गति को परिवर्तन करना है, परंतु ये अभिक्रिया को स्टार्ट नहीं कर सकता। तो इस पॉइंट का भी आप ध्यान रखें। नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा, उत्प्रेरक साम्यावस्था को प्रभावित नहीं करते हैं। Friends, अगर हमारी कोई भी अभिक्रिया साम्यावस्था में है अगर, तो हम उस पर कोई सा भी उत्प्रेरक यूज़ करेंगे तो वो उसकी साम्यावस्था को प्रभावित नहीं करेगा। तो इसका आप ध्यान रखें। नेक्स्ट हम बात करते हैं उत्प्रेरकों के अनुप्रयोग। Friends, उत्प्रेरकों के अनुप्रयोग से बहुत ज़्यादा हमारे एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, तो हम इसे ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे और इस तरह की ट्रिक है, आप एक बार देख लेंगे तो आपको आसानी से याद हो जाएगी। तो दोस्तों, सबसे पहला है हमारा हैबर विधि से अमोनिया गैस का निर्माण। तो इसमें हमारा कौन सा उत्प्रेरक यूज़ होता है? तो इसमें हमारा यूज होता है लोहे का चूर्ण। अब हम इसे याद कैसे रखेंगे? तो दोस्तों आप देख सकते हैं हैबर, हैबर किस तरह की साउंड दे रहा है, यानी कि हैमर। और हैमर किसका बना होता है? जाहिर सी बात है लोहे का ही बनता है ज़्यादातर हैमर। तो आप हैमर को लोहे से रिलेट करके आसानी से याद रख सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको ये क्लियर हो चुका होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा अल्कोहल से ईथर का निर्माण। तो इसमें हमारा कौन सा उत्प्रेरक यूज होता है? इसमें हमारा गर्म एलुमिना यूज होता है। अब इसे कैसे आसानी से याद रख सकते हैं? तो दोस्तों हम इसे रिलेट करेंगे जाड़ा और गर्मी को। जाड़े और गर्मी को किस तरह से रिलेट करेंगे मैं आपको ये बता देता हूँ। इस साइड को हमें लेना है जाड़ा, इस साइड को लेना है हमें गर्मी। तो मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों आप ये वर्ड लेंगे कोहल। कोहल किस तरह से रिलेट कर सकते हैं? कोहल को आप कोहरे से रिलेट कर सकते हैं। और कोहरा कब आता है दोस्तों?
जाहिर सी बात है जाड़ों में ही ज़्यादातर आता है और जाड़ों में हम थर थर कांपने लगते हैं, यानी कि ईथर में से हम वर्ड ले लेंगे थर, ईथर यानी थर थर कांपते हैं। और इधर इस साइड में लेना है हमें गर्मी, यानी गर्म से गर्मी, और गर्मी में दोस्तों क्या होता है, लू चलती है यानी एलू। तो इससे आप रिलेट करके आसानी से याद रख सकते हैं जाड़े और गर्मी से। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा डीकन विधि से क्लोरीन गैस का निर्माण। तो इसमें हमारा कौन सा उत्प्रेरक यूज होता है, क्यूप्रिक क्लोराइड। अब इसे कैसे आसानी से याद रख सकते हैं दोस्तों, आप ये मान के चलो कहीं पर क्लोरीन गैस लीक हो रही थी, तो आपने क्लोरीन गैस रोकने के लिए आपने क्या किया, ढक्कन लगा दिया, यानी डीकन ढक्कन। तो डीकन को आप मैच कर सकते हैं ढक्कन से, आपने ढक्कन लगा दिया यानी कि आपने उसे ब्रेक कर दिया, ब्रेक मतलब रोक दिया, यानी ब्रेक ब्रेक। तो ब्रेक से आप ब्रेक को रिलेट करके आसानी से याद रख सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको कभी भी अपने एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन दिखेगा तो आप सही ऑप्शन तक पहुंच पाएंगे और अपना सही ऑप्शन टिक करके आएंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा ग्लूकोज से एथिल अल्कोहल का निर्माण। तो इसमें हमारा कौन सा उत्प्रेरक यूज होता है, जाइमेस एंजाइम। तो अब इसे कैसे याद रख सकते हैं दोस्तों, आप सब लोग ग्लूकोज क्यों पीते हैं, ताकि आपके अंदर एनर्जी आ जाए। अगर आपके अंदर एनर्जी आ जाएगी तो आप सब लोगों से घुल मिल जाएंगे और सब लोगों से अच्छी तरह से बात करेंगे, यानी आपकी एक अलग इमेज बन जाएगी। तो आप इससे रिलेट कर सकते हैं इमेज, यानी कि ग्लूकोज से हमारी इमेज बन जाती है। तो आप इससे आसानी से रिलेट करके याद रख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा दूध से लैक्टिक अम्ल। तो इसमें हमारा कौन सा उत्प्रेरक यूज होता है, लैक्टिक। तो इसे तो आप डायरेक्टली आसानी से रिलेट करके याद रख सकते हैं। दोस्तों इसका एक नाम और भी आ सकता है, बैसली। तो आपको अपने एग्जाम में अगर ये बैसली दिखे तो आप इस बैसली ऑप्शन को टिक कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा वनस्पति तेलों से कृत्रिम घी के निर्माण में कौन सा उत्प्रेरक यूज होता है, निकिल। अब इसे दोस्तों कैसे आसानी से याद रख सकते हैं। दोस्तों मान के चलो आप वनस्पति तेलों से कृत्रिम घी बना रहे हैं, यानी कि नकली घी बना रहे हैं, तो नकली को आप रिलेट कर सकते हैं निकिल से, यानी कृत्रिम घी, निकिल या नकली, आसानी से इसे रिलेट करके याद रख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा सल्फ्यूरिक अम्ल की संपर्क विधि, यानी सल्फ्यूरिक अम्ल का निर्माण संपर्क विधि के द्वारा। तो इसमें हमारा कौन सा उत्प्रेरक यूज होता है, प्लेटिनम चूर्ण। अब इसे कैसे आसानी से याद रख सकते हैं दोस्तों, मान के चलो आपको किसी से संपर्क करना है, संपर्क यानी संपर्क से रिलेट करेंगे, आपको किसी से संपर्क करना है, आप उसे कॉल कर रहे हैं तो वो कॉल नहीं उठा रहा है, तो आप क्या करेंगे, तो डायरेक्टली आप उसके घर जाएंगे, यानी आप उसके फ्लैट पर जाएंगे। तो फ्लैट को आप रिलेट कर सकते हैं फ्लैट से, यानी प्लेटिनम से। तो इससे आप आसानी से रिलेट करके याद रख सकते हैं।
तो मुझे उम्मीद है आपको ये भी क्लियर हो चुका होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा सल्फ्यूरिक अम्ल की शीश कक्ष विधि। तो इसमें कौन सा उत्प्रेरक हमारा यूज होता है? नाइट्रोजन के ऑक्साइड यानी कि NO। अब इसे कैसे आसानी से याद रख सकते हैं? दोस्तों आप किसी से कहोगे शीश कक्ष में यानी शीशे के कमरे में रह सकते हो, तो हर कोई मना करेगा। क्या कहेगा? नो, नहीं, हम शीश कक्ष में नहीं रहेंगे। तो हर कोई मना करता है, यानी शीश कक्ष में कोई नहीं रहना चाहता है। तो आप इससे आसानी से रिलेट करके याद रख सकते हैं कि सल्फ्यूरिक अम्ल की शीश कक्ष विधि में नाइट्रोजन के ऑक्साइड यानी NO का यूज़ होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा प्रोटीन को अमीनो अम्ल में परिवर्तन करना। तो ये हमारा कौन सा उत्प्रेरक करता है? एरेप्सिन एंजाइम। दोस्तों इसे तो आप आसानी से याद रख सकते हैं, ये इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। ये तो बायोलॉजी में से के बारे में हम पढ़ते रहते हैं, तो इसे तो हम आसानी से याद रख सकते हैं, तो इतनी कठिनाई वाली बात है नहीं। तो दोस्तों ये कुछ प्रमुख उत्प्रेरक थे जो हमारे एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। अगर आप इसे इस तरह से रिलेट करके याद रखेंगे तो आप आसानी से याद रख पाएंगे। दोस्तों हमने थ्योरी सेक्शन अच्छे से पढ़ लिया है। अब हम देखेंगे 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिससे आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको इस टॉपिक में कंफ्यूजन बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। Friends इनके आंसर अपने माइंड में सोचें और 3 सेकंड मैं आपको दूंगा हर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, और इजी क्वेश्चन है, आप आसानी से कर सकते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, उत्प्रेरक एक ऐसा पदार्थ है जो रासायनिक अभिक्रिया के वेग को बढ़ाता है, घटाता है, परिवर्तित करता है, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ज़्यादातर लोग इसका आंसर बढ़ाता लगाते हैं, लेकिन ये गलत है। उत्प्रेरक क्या करता है? रासायनिक अभिक्रिया के वेग को परिवर्तित करता है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्प्रेरक की खोज किसने की थी? वेरी इजी क्वेश्चन है। तो उत्प्रेरक की खोज किसने की थी? बर्जीलियस ने। ऑप्शन नंबर हमारा ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जब अभिकारक और उत्प्रेरक दोनों की भौतिक अवस्थाएं समान होती हैं तो उत्प्रेरक कहलाता है। फ्रेंड्स मैंने आपको बताया था इस प्रकार का उत्प्रेरक क्या कहलाएगा? समांग उत्प्रेरक। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जब अभिकारक और उत्प्रेरक दोनों की भौतिक अवस्थाएं भिन्न होती हैं तो उत्प्रेरक कहलाता है। तो क्या कहलाएगा ये? विषमांग उत्प्रेरक। ऑप्शन नंबर इसमें हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ऋणात्मक उत्प्रेरक निगेटिव Catalyst वो है जो, तो दोस्तों ऋणात्मक उत्प्रेरक क्या होते हैं? अभिक्रिया के वेग को कम करते हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, धनात्मक उत्प्रेरक पॉजिटिव Catalyst वो हैं जो, तो ये क्या करते हैं? धनात्मक उत्प्रेरक अभिक्रिया के वेग को बढ़ा देते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यदि किसी क्रिया में उत्पाद उत्प्रेरक का काम करता है तो उसे कहते हैं, तो दोस्तों उसे क्या कहते हैं? स्वोत्प्रेरक। तो मैंने आपको बताया था किसी क्रिया में उत्पाद अगर उत्प्रेरक की तरह काम करता है तो उसे हम क्या कहते हैं? स्वोत्प्रेरक। तो इसका आप ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्प्रेरक विष होता है। दोस्तों उत्प्रेरक विष क्या होता है? क्रिया निरोधक, यानी कि ये उत्प्रेरक की क्षमता को कम कर देता है। तो ऑप्शन नंबर इसमें ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्प्रेरक विष किस प्रकार कार्य करता है? तो ये क्या कार्य करता है? उत्प्रेरक सतह पर मुक्त संयोजकताओं से संयोग करके। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वर्धक कार्य करता है। तो फ्रेंड्स वर्धक क्या कार्य करता है? उत्प्रेरक की सतह अधिक असम बनाकर। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जैविक उत्प्रेरक हैं। तो कौन से हैं जैविक उत्प्रेरक? मैंने आपको ट्रिक में नहीं बताया फिलहाल। तो जैविक उत्प्रेरक कौन से होते हैं? एंजाइम। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सल्फ्यूरिक अम्ल के निर्माण में संपर्क विधि में प्लेटिनम उत्प्रेरक के लिए कौन सा पदार्थ विष का कार्य करता है? तो दोस्तों कौन सा कार्य करता है? आर्सेनिक सल्फाइड एक विष की तरह कार्य करता है। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस प्रकार का उत्प्रेरक उत्तम सिद्ध होते हैं? दोस्तों सर्वोत्तम उत्प्रेरक कौन से होते हैं? संक्रमक तत्व। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तेलों के हाइड्रोजनीकरण में प्रयुक्त उत्प्रेरक है। फ्रेंड्स इसे मैंने आपको ट्रिक से ही बताया है, तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा, निकिल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शीत कक्ष प्रकम के उत्प्रेरक रूप में प्रयुक्त होता है। तो दोस्तों कौन सा यूज होता है? नाइट्रोजन के ऑक्साइड। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। इसे भी मैंने आपको ट्रिक से बताया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा पदार्थ अमोनिया के हैबर विधि में आयरन यानी फेरस उत्प्रेरक के लिए निरोधक का कार्य करता है? तो फ्रेंड्स कौन करता है?
कोबाल्ट। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा एंजाइम ग्लूकोज को अल्कोहल में परिवर्तित करता है? तो इसे भी मैंने आपसे को ट्रिक से बताया है। तो कौन करता है? जाइमस। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जब पोटेशियम क्लोरेट को गर्म किया जाता है तब पोटेशियम क्लोराइड व ऑक्सीजन में विघटित हो जाता है। जब मैंगनीज डाइऑक्साइड इसमें मिलाया जाता है तो अभिक्रिया तेज हो जाती है। इसका कारण है, तो फ्रेंड इसका कारण क्या है? मैंगनीज डाइऑक्साइड उत्प्रेरक का कार्य करता है। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने की संपर्क विधि में उत्प्रेरक के रूप में प्रयुक्त होने होता है। तो कौन सा उत्प्रेरक यूज होता है सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने के लिए? प्लेटिनम चूर्ण। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्लोरीन गैस बनाने की डिकन विधि में उत्प्रेरक के रूप में प्रयुक्त होता है। फ्रेंड्स मैंने आपको इसे ट्रिक से बताया है, आप इसका आंसर इजीली दे सकते हैं। तो कौन सा उत्प्रेरक यूज होता है? Cupric chloride. तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अमोनिया उत्पादन की हैबर विधि में उत्प्रेरक वर्धक के रूप में कार्य करता है। तो दोस्तों कौन करता है कार्य उत्प्रेरक वर्धक के रूप में? मॉलिब्डेनम। फ्रेंड्स इसमें उत्प्रेरक का काम कौन करता है? लोहा। तो इसे आपका भी आप ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संपर्क विधि में गंधक अम्ल H2SO4 के निर्माण में प्रयुक्त उत्प्रेरक है। तो दोस्तों इसमें कौन सा उत्प्रेरक यूज होता है? B2O5। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस प्रक्रम में वेनेडियम पेंटाऑक्साइड यानी कि B2O5 को एक उत्प्रेरक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स किस में किया जाता है? संस्पर्श प्रक्रम में। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रासायनिक अभिक्रिया में उत्प्रेरक की भूमिका बदलना। तो इसमें हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? संकीर्ण ऊर्जा। तो ऑप्शन नंबर सी इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्प्रेरक के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? ये प्रतिक्रिया की दर को बढ़ाता है, सही है। ये संक्रिय ऊर्जा बढ़ाता है, तो गलत है। ये संक्रिय ऊर्जा घटाता है, ये भी सही है। ये प्रतिक्रिया में खर्च हो जाता है, तो ये भी गलत है। तो कौन सा 1 और 3, तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा बी करेक्ट हो जाएगा।
Friends, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों, इसी तरह की जीके से रिलेटेड वीडियो इस चैनल पर अपलोड करते रहते हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगी। तो फ्रेंड्स, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में अपने नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।